नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आयरवेदिक में आपका स्वागत हैं दोस्तों आज मैं आप लोगों के सामने नीमडा का पौधा लेकर आया हूँ दोस्तों यहां पौधा नीम परजाती का है जो नीम से काफी मिलता जुलता दिखाई देता है इसके पत्ते भी थोड़ा थोड़ा नीम के पत्तों से मिलते जुलते हैं देख लीजिए लेकिन दोस्तों यहां नीम नहीं है हाला कि इसके गुड़ धर्म जो है नीम के समान है दोस्तों यह भी पौधा भारत वर्स में हर जगे मिलता है लेकिन नीम से कम कॉंटटी में मिलता है दोस्तों यह बिरिक्ष जो है करीबन 30 से 40 फूट के उचाई तक पाये जाते हैं तो देख लीजे पहिचान लीजे या जिस विरिक्ष के नीचे मैं खड़ा हूँ या विरिक्ष करीबन 30 40 फूट ऊचा है और यह देखिए दोस्तों यह नीमडा का फल है नीमडा का फल इस तरह से गोल गोल होता है और गुच्छों में लगता है देखिए इस तरह से गुच्छों में लगता है देख लीजी पहचान लीजी और पके हुए पत्ते जो है इस तरह से पीले-पीले हो जाते हैं तो आओ चलो दोस्तों अब इसके फायदेक बारे में हम बात करते हैं कि आखिर यह किन-किन बीमारी किन-किन रोगों में फायदे मंद है। तो दोस्तो आयरवेड के मतल्ड अनुसार यह जो है कडू होता है। तो दोस्तो यह अपने कडू स्वाद के कारण यह कित आडू न सक है। हर परकार के कीडे वाइरस को नश्ट करता है, दोस्तों इसके उपर से हवा गुजर जाए तो हवा सुद्ध हो जाता है, इस तरह से या नीम के तरह एंटिवैटिक, एंटिसेप्टिक माना जाता है, दोस्तों दाद, खाज, खुजली, एक जमा, अकवत, अपरस, अनेकों तर तोचा रोग में या काफी फाइदे मंद है, इसे उपियोग किया जाता है, अगर किसी को तोचा रोग है, दाद है या खाज है, तो इसके पत्ते को पीश कर पेश्ट बना कर तोचा रोग पे लेप किया जाए, इस्तमाल किया जाए, तोचा रोग जो है बहुत जल्दी ठी गो जाता है। दोस्तो निम्रा के फरी से तेल निकाला जाता है और यह निए तेल भी हर्परकार तुचा दोस्तो चेहरे के वह अगर धबे हैं फोडा भूदसीय आई विप्पल्स ji ुपिप्पल्स के दानें तो उसके लिए भी आप निम्रा की पत्तिपेक्ष्ट उसके के मात्र दो-चार दिन को प्योग में चेहरा बिल्कुल सौफ हो जाएगा दोस्तों नीम्रा के पत्ती काड़े से सड़े घले घाओ को दोने से घाओ जो है बहुत जल्दी सूख जाता है इंफेक्शन नहीं फैलता है दोस्तों अगर दात का रोग है दातों का मसूडों में करिक होता है तो दोस्तों देख लिजे पाइचान लिजे आयरुवेध की दुनिया में हजारोν सालों से इसे हक्षक एस्तमाल किया जाता है तो दोस्तों आजकी महातपूरा जानकार्य हम यह समाप्त्त करते हैं अगर हमारी जानकारी आपको पसंदाब्स पर सक्राइक झाल झाल झाल